नमस्कार दोस्तों, रवि कुमार वर्मा के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस सीरीज़ में हम लोग संविधान कैसे याद करें ये पढ़ रहे थे और पिछले वीडियो में मैं आपको राष्ट्रपति की केंद्र की कार्यपालिका के बारे में बता रहा था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि राष्ट्रपति क्या होता है, राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है, राष्ट्रपति की योग्यता क्या होनी चाहिए। इसके अलावा राष्ट्रपति की पदमुक्ति भी हमने डिस्कस कर ली थी, जिसमें राष्ट्रपति पर महाभियोग कैसे लगाते हैं ये पूरा डिस्कस कर लिया था। मैंने कहा था आपसे कि राष्ट्रपति थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है, ये दो वीडियो में मिनिमम कवर हो पाएगा, तो आज के वीडियो में बाकी की चीज़ें हम लोग देखेंगे। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही बढ़िया है, तो आप ध्यान से पूरा वीडियो देखिएगा। थोड़ा सा बड़ा है क्योंकि राष्ट्रपति हमारे देश का पहला नागरिक है और इसके बारे में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं। तो आप अगर इसको समझ लेंगे तो पूरा का पूरा वीडियो अगर आपने देख लिया तो आपको पूरा राष्ट्रपति केंद्र की कार्यपालिका आज के बाद कभी भी नहीं पढ़ना पड़ेगा, सब आपको याद हो जाएगा। अगले आधे घंटे के अंदर मैं आपको एक एक चीज़ याद करा दूँगा, बस ध्यान से मेरा वीडियो देखिएगा। और एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग एक कॉपी एक पेन लेके बैठे तो आपको ये और अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, चलिए आते हैं वीडियो पे। राष्ट्रपति की शक्तियाँ क्या हैं दोस्तों? कुल मिला के यही छह शक्तियाँ हैं राष्ट्रपति की। पहली शक्ति है आपकी ये संविधान संशोधन, मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताता हूँ। इसके अलावा प्रशासनिक शक्तियाँ कुछ हैं, कुछ विधायी शक्तियाँ हैं, कुछ क्षमादान की शक्तियाँ हैं, कुछ वीटो की शक्तियाँ हैं तथा कुछ आपातकालीन शक्तियाँ हैं। ये सारी शक्तियाँ प्रधानमंत्री या और मंत्रिमंडल के साथ किस तरीके से मिली होती हैं, ये भी हम आपके इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आप जल्दी स्टार्ट करते हैं क्या क्या राष्ट्रपति की शक्तियाँ हैं। पहला है अनुच्छेद 74 वन, या इसको संविधान संशोधन भी कहते हैं। देखिए, अनुच्छेद 74 वन क्या कहता है, राष्ट्रपति जो है उसको सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगा जिसका प्रमुख प्रधानमंत्री होगा। हमारे देश में आपको पता ही है, राष्ट्रपति एक नाम का राष्ट्रपति होता है। इसको आ, हर बात जो होती है वो मंत्री परिषद की सलाह के हिसाब से करनी पड़ती है। ठीक है, हम्म, देखिए, मंत्रिपरिषद की सलाह के हिसाब से करनी होती है और राष्ट्रपति की सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद होता है, उसका प्रमुख प्रधानमंत्री होता है। मगर अगर कहने की बात कहा जाए कि मेन चीज़ तो प्रधानमंत्री ही सारी करता है, कैसे? इसके लिए दो संविधान संशोधन हुए। बहुत ध्यान से दोनों संविधान संशोधन आपको समझना चाहिए। इसमें क्या एक बयालीसवां संविधान संशोधन है जिसके अनुसार ये कहा गया है कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार ही कार्य करेगा। मतलब राष्ट्रपति खुद से कोई निर्णय नहीं ले सकता है, उसको हर कार्य के लिए मंत्रिपरिषद की सलाह का सलाह लेनी पड़ेगी। तथा दूसरा क्या है कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह को पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है, ये चौवालीसवां संविधान संशोधन है। लेकिन पुनर्विचार के बाद राष्ट्रपति को दी गई सलाह के लिए राष्ट्रपति बाध्य है। मतलब इसका पू, इस पूरे प्रकरण का मतलब ये है कि राष्ट्रपति की सारी शक्तियाँ मंत्रिपरिषद में निहित हैं। तो क्या राष्ट्रपति के पास कोई शक्ति नहीं है? ऐसा नहीं है, राष्ट्रपति के पास इसके अलावा भी कुछ शक्तियाँ हैं, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक, तो एक जो पहली शक्ति मैंने बताई कि ये जो संविधान संशोधन हो गया है सेवेंटी फोर वन, ये जरूर याद रखिएगा, इसमें दो संशोधन हैं। अगर पीसीएस के पेपर में कंफ्यूज करना होगा तो ये दोनों एसरेशन और रीज़न कह के आ जाएंगे। ठीक है, देखिए मैंने एकदम साफ साफ लिख दिया है कि बयालीसवें संविधान संशोधन के अनुसार राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता था, मगर चौवालीसवें में पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है, और फिर भी अगर उसको वही चीज़ दे दी गई तो उसको मानना पड़ेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे पढ़ते हैं अपनी प्रशासनिक शक्तियों पर। देखिए ये है राष्ट्रपति की प्रशासनिक शक्तियाँ। प्रशासनिक शक्तियों के नाम पर राष्ट्रपति के पास क्या-क्या शक्तियाँ हैं उस पर हम लोग डिस्कस करते हैं। जैसे राष्ट्रपति के नाम से ही देश चलाया जाता है, मतलब जैसे मान लीजिए कि अगर आप कोई कंपनी खोलते हैं तो कंपनी का एक नाम होता है, एक चेयरमैन होता है, काम बाकी लोग करते हैं, मगर हमेशा साइन जो होता है वो चेयरमैन का होता है। इसी तरीके से राष्ट्रपति के नाम से ही देश चलाया जाता है। जो भी अध्यादेश, जो भी विधेयक पारित होगा, अंतिम में उसका, उस पर राष्ट्रपति का सिग्नेचर होगा। ठीक है, और राष्ट्रपति हमेशा प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल की सलाह पर ही काम करेगा। राष्ट्रपति प्रधानमंत्री को नियुक्त करेगा तथा प्रधानमंत्री के साथ साथ अन्य मंत्रियों की नियुक्ति प्रधानमंत्री के कहने पर करेगा। ठीक, इसके अलावा संघ के सभी प्रमुख अधिकारियों को नियुक्त करता है राष्ट्रपति। ठीक, और उन्हें पदमुक्त भी करता है। मतलब एक क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, संघ के सभी अधिकारी, जितने प्रमुख अधिकारी हैं, IAS जितने भी हैं, सबका नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा, और पदमुक्त भी राष्ट्रपति ही करेगा। इसके अलावा राष्ट्रपति जो होता है अपने सशस्त्र बलों, जैसे आर्मी हो गई, एयरफोर्स हो गया, नेवी हो गई, इन सब का सर्वोच्च कमांडर माना जाता है। युद्ध के समय युद्ध की घोषणा कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। और युद्ध के बाद शांति की घोषणा कौन करता है? ये भी राष्ट्रपति करता है। तो दोस्तों ये है राष्ट्रपति की प्रशासनिक शक्तियां। इसके बाद आते हैं राष्ट्रपति की विधायी शक्तियों में। ज़्यादा तेज हो रहा हो तो मैं कहीं थोड़ा थोड़ा मैं थोड़ा धीमे धीमे आपको समझाता हूँ। देखिए इसके पहले हम लोगों ने पढ़ लिया था सेवेंटी फोर वन, राष्ट्रपति की सलाह देने की शक्ति, सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद होगा, ये सब आ रहा था संविधान संशोधन में। दूसरा हमने अभी पढ़ा राष्ट्रपति की प्रशासनिक शक्तियाँ। दोस्तों इस, इसका भी स्नैप ले लीजिए और इसका भी स्नैप ले लीजिए। मैं थोड़ी देर के लिए वीडियो रोक दे रहा हूँ, आप इसका स्नैप ले लीजिए। ठीक है, इसका भी स्नैप ले लीजिए।
चलिए आगे बढ़ते हैं विधायी शक्तियों में। यह है राष्ट्रपति की विधायी शक्तियाँ। देखिए, पीछे हम लोग अभी तक ये शक्तियाँ पढ़ रहे थे, जिसमें हम लोगों ने अनुच्छेद 74 वन संविधान संशोधन और प्रशासनिक शक्तियाँ पढ़ लिया था। अब हम लोग विधायी शक्तियाँ पढ़ रहे हैं। विधायी शक्तियाँ अभी बहुत आसान है। जैसे कि राष्ट्रपति के पास एक शक्ति होती है, राष्ट्रपति संसद का सत्र बुलाता है और सत्र का सत्रावसान भी करता है। मतलब जो भी सत्र बुलाना होगा, शीतकालीन सत्र, ग्रीष्मकालीन सत्र, वो सारे सत्र कौन बुलाता है? राष्ट्रपति बुलाता है। ठीक, साथ ही साथ दोनों सदनों की संयुक्त बैठक भी बुलाएगा। अगर कभी कोई डिस्प्यूट होता है तो दोनों सदन, उन दोनों को संयुक्त रूप से राष्ट्रपति ही उनकी बैठक बुलाएगा। लोकसभा की समाप्ति व विघटन भी राष्ट्रपति ही करेगा। वह राष्ट्रपति उसके अलावा बारह सदस्यों का मनोनयन करता है। ये बारह सदस्य बहुत इंपॉर्टेंट है। किस आधार पर करेगा? चार आधार है टोटल। कौन कौन से? साहित्य के आधार पर, कला के आधार पर, विज्ञान के आधार पर और समाज सेवा के आधार पर। अब कला में ही आपका सारा खेल आ जाता है। जैसे सचिन तेंदुलकर हैं या और भी खिलाड़ी हैं जिन जो राज्यसभा के सदस्य हैं, वो कला के आधार पर बने हैं। ठीक, इसके अलावा विधायी शक्तियों में राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करने की शक्ति है। यह अनुच्छेद 123 में है। अध्यादेश क्या होता है भाई? इसको ऑर्डिनेंस कहते हैं अंग्रेजी में, आप लोगों ने सुन रखा होगा न्यूज़ में। ऑर्डिनेंस आ जाता है और उसको कानून बना दिया जाता है। इसको कम समय का कानून कहते हैं। ये तभी जारी किया जा सकता है जब संसद का सत्र ना चल रहा हो। ठीक, और ये अध्यादेश राष्ट्रपति के द्वारा ही जारी किया जाता है। और जैसे ही अध्यादेश जारी किया जाता है तो कानून तुरंत इसी को कानून मान लिया जाता है। ठीक, अब इसी कानून के हिसाब से देश काम करने लगता है, मगर ये बहुत कम समय के लिए होता है। अगला सत्र प्रारंभ होने के छः हफ्ते तक ही ये रहता है, और छः हफ्ते के बीच में अगर यह कानून ठीक होगा तो पारित कर लिया जाएगा, अगर पारित कर लिया जाएगा तो ठीक है, इसको कानून बना दिया जाएगा, और अगर नहीं तो इसको समाप्त किया जा सकता है। ठीक, अब अध्यादेश देखिए मैंने यहाँ लिख भी दिया। अध्यादेश एक कम समय का कानून है जो विधायिका के द्वारा तब तक जारी किया जा सकता है जब तक कार्यपालिका का सत्र नहीं चल रहा होता है। ये आपको लिखा हुआ है अनुच्छेद नंबर 123 में। इसके अलावा एक और चीज़ इसमें इंपॉर्टेंट है, अनुच्छेद पिचासी। ये है आपका अनुच्छेद पिचासी। अध्यादेश की अधिकतम अवधि क्या होगी? ये देखिए, देखिए संसद के दो सदनों के बीच का अधिकतम अंतर कितना हो, हो सकता है? छः माह का। मैक्सिमम छः माह का अंतर हो सकता है, छः माह से ज़्यादा का अंतर नहीं हो सकता है। तो अध्यादेश की अधिकतम सीमा क्वेश्चन कभी कभी आ जाता है। समझ लीजिए छः महीने हैं अध्यादेश की अधिकतम अवधि, छः हफ्ते, और छः महीने हैं संसद के दो सदनों के बीच की अवधि, तो दोनों को जोड़ा जाए तो साढ़े सात महीने होता है। इसको साढ़े सात महीने हैं अध्यादेश की अधिकतम अवधि। और राष्ट्रपति सामान्य परिस्थितियों में संघ सूची और समवर्ती सूची दोनों पर अध्यादेश जारी कर सकता है। ठीक है, और साथ ही साथ मगर इस अध्यादेश का न्यायिक पुनरावलोकन हो सकता है। ठीक है, अध्यादेश सत्र प्रारंभ होने की तिथि से छः सप्ताह तक लागू रहेगा। अगर छः सप्ताह के भीतर इसका साधारण विधेयक के बीच अनुमोदन न किया जाए तो यह समाप्त होगा। ये मैंने आपको बता दिया है। अब देखिए, सोचने वाली बात क्या है कि राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने के लिए कौन कहेगा? राष्ट्रपति काम करता है मंत्रिपरिषद की सलाह से, और मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। यानी अगर कोई प्रधानमंत्री चाहे तो वो कोई भी कानून जैसा उसका मन हो वो लागू करवा सकता है। इस देश में कानून का निर्माण लागू कराया जा सकता है, और छः हफ्ते यानी साढ़े सात महीने तक तो उस कानून को लागू रखना ही होगा। तो इस यह कानून यह हमारे संविधान में केवल इसीलिए बना था, ये अध्यादेश जारी करने वाला कानून, कि अगर देश में कोई स्थिति खराब हो जाए, मान लीजिए कोई बीमारी आ जाए या कहीं कुछ प्रॉब्लम हो जाए, तो इस तरीके का कानून बना के स्थिति को ठीक किया जा सकता है। परंतु अगर सरकार अच्छी नहीं है तो सरकार गलत कानून बना के भूमि अधिग्रहण, जितने भी भूमि अधिग्रहण हुए हैं वो सब ऐसे ही कानून बना बना के हुए हैं, ठीक है। तो इस कानून का बहुत ही ज़्यादा मिसयूज़ किया जाता है। ये कानून अच्छी चीज़ के लिए बना था, बट इसका बहुत ज़्यादा मिसयूज़ किया जा सकता है। मगर इसमें भी गलती किसकी है? गलती कही जाएगी जनता की ही है, क्योंकि अगर वो सरकार इस कानून का गलत यूज़ कर रही है तो सरकार को बनाने वाले गलत हैं। तो कुल मिला के कहा जाए तो संविधान में जो एक नॉर्मल पर्सन है उसने जो वोट दिया है उस वोट का ही उसको एक तरीके से तरीके से उसको उसका फल मिल रहा है, ठीक है। तो यही है पूरा इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं। हमें अपनी पढ़ाई के लिए बस ये सारी चीज़ों को जानना है कि कौन मुख्य है। मुख्य मुख्य पॉइंट्स मैंने लिख दिए हैं। साढ़े सात महीने क्वेश्चन एग्जैक्टली अभी आया था, ये एक पेपर में एक स्टूडेंट बता रहा था, किसी पेपर में भी ये क्वेश्चन आया था छः महीने वाला, ठीक। तो इस टाइप के छोटे-छोटे क्वेश्चंस आ सकते हैं। अगर आप केवल अनुच्छेद याद करोगे तो आपको ये सारी चीज़ें नहीं याद होंगी, आपको अंदर की चीज़ें भी समझनी होंगी। लीजिए मैं इसको भी छोटा कर दे रहा हूँ, इसका भी स्नैपशॉट खींच लीजिए विधायी शक्तियों का, लीजिए पूरा ही खींच लीजिए, ऐसे करके अब इसका पूरा स्नैपशॉट खींच लीजिए, आपके फ़ोन में रहेगा, आपको सब समझ में ईजिली आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति। अब जैसे कुछ लोगों को लगता है कि राष्ट्रपति क्षमादान की शक्ति में में क्या कर सकता है, मृत्युदंड को माफ़ कर सकता है। हाँ कर सकता है, मगर कुछ परिस्थितियों में, किस परिस्थितियों में वो हम डिस्कस करते हैं। ये है राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्तियाँ। ये देखिए, इसमें जो पहली शक्ति है वो है पार्डन, यानी सजा से मुक्त कर देना। दूसरी है लघुकरण, ये है दंड का प्रकार बदल देना, मतलब अगर किसी को भारी दंड मिला है तो उसको हल्का दंड में बदल देना, मगर वो भी किसी आधार पे करेगा राष्ट्रपति, ऐसे नहीं कर देगा। तीसरा है परिहार यानी रिमिशन, मतलब किसी भी दंड की मात्रा को कम कर देना। चौथा है रिस्पाइट यानी विराम, यानी मानवीयता के आधार पर क्षमादान का प्रयोग करना। और छठा है रिप्राइव यानी प्रलंबन, यानी मृत्यु दंड के क्रियान्वयन को रोकना, लेकिन यह रोक अस्थायी होगी।
ठीक, अब समझ लीजिए ये सारी क्षमादान की शक्तियों का हम एक बार विश्लेषण करके आपको बताते हैं कैसे कैसे ये क्षमादान की शक्तियाँ हैं। क्षमादान की शक्ति एक तरीके से हमने अभी आपको क्या बताया था कि राष्ट्रपति मंत्री परिषद के हिसाब से ही कार्य करता है, मंत्रिमंडल के हिसाब से ही कार्य करता है। तो अब ये बताइए मुझे कि क्षमादान की शक्ति राष्ट्रपति की कहाँ हुई? वो तो मंत्रिमंडल की सलाह के हिसाब से काम कर रहा है। तो इसके लिए अगर आता है कभी क्वेश्चन कि क्षमादान की शक्ति का प्रयोग मंत्री परिषद के द्वारा किया जाता है और व्यवहार में ये जो परिषद है या जो मंत्रिमंडल है ये गृह मंत्री के हिसाब से, मतलब अगर किसी को क्षमादान चाहिए तो वो डायरेक्ट राष्ट्रपति के पास तो जाएगा, मगर वो जो लेटर भेजेगा वो जाएगा थ्रू गृह मंत्री। अगर गृह मंत्री उसको ओके करता है तभी राष्ट्रपति के पास वो जा सकता है। और क्षमादान की शक्ति का न्यायिक पुनरावलोकन नहीं हो सकता। अगर मतलब अगर मान लीजिए राष्ट्रपति ने किसी व्यक्ति को क्षमादान दे दिया तो उसका कोई भी न्यायिक पुनरावलोकन नहीं होगा, मगर तीन केस में हो सकता है अगर वो अतार्किक है, असमानता है या मनमाना है। मतलब अगर राष्ट्रपति ने मनमाने ढंग से किसी भी व्यक्ति को का मृत्युदंड समाप्त कर दिया तो उस पर उस पर न्यायिक पुनरावलोकन हो सकता है। या कोई कानून ऐसे असमानता दिखा रहा है। असमानता का क्या मतलब है कि जैसे मान लीजिए कि किसी व्यक्ति का ने कोई मर्डर किया हुआ है, ठीक, किसी परिस्थितियों में उसने किसी व्यक्ति को मान लीजिए गोली मार दी है, तो उस परिस्थिति में उस व्यक्ति को फांसी की सज़ा हो चुकी है। अब वही केस सेम किसी और व्यक्ति के द्वारा हुआ और उसने भी वैसे ही गोली मारी है, तो उस केस में राष्ट्रपति उस व्यक्ति को मृत्युदंड समाप्त नहीं कर सकता। क्यों? तभी असमानता हो जाएगा ना। हमारा एक मूल अधिकार भी होता है समानता का अधिकार, तो असमानता भी नहीं होनी चाहिए। अगर उस केस में किसी व्यक्ति को फांसी की सज़ा हुई है तो दूसरे व्यक्ति को भी सज़ा होगी, उसको वो माफ़ नहीं कर सकता। और कुछ अतार्किक रीजन होगा तो भी इसका न्यायिक पुनरावलोकन हो सकता है। और अपराधी को मौलिक मौखिक सुनवाई का अधिकार नहीं है। ये नहीं है कि अपराधी राष्ट्रपति से बात कर रहा है, मौखिक सुनवाई कुछ नहीं है। राष्ट्रपति को केवल एक लेटर भेजेगा, वो भी आपके गृह मंत्री के थ्रू जाएगा। अगर राष्ट्रपति का मन होगा तो क्षमा करेगा, या उसका कोई ऐसा रीज़न होगा तो वो मानेगा या नहीं मानेगा। तो कहने की बात यह है कि अगर ये सारी चीज़ें सही हैं तो ऐसा बना क्यों, राष्ट्रपति इस तरीके का समाधान बना क्यों? ये इसलिए बना कि जैसे मान लीजिए अगर किसी व्यक्ति को हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट ने सज़ा दी है, तो जो हमारे देश के कोर्ट है, आप भी जानते हैं कि हमारे देश में न्याय कितना धीमे मिलता है, बहुत देर में मिलता है। इसका रीज़न यही है कि कोर्ट हर पहलू को, हर चीज़ों को देखता है, हर चीज़ों को देखने के बाद वो किसी व्यक्ति को मृत्यु दंड देता है या कोई और दंड देता है। तो न्यायिक, न्याय के हिसाब से तो हमारे देश का न्याय बिल्कुल ठीक होता है, भले वो थोड़ा लेट हो, मगर उसके बाद क्षमा का मतलब ये है कि जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति को मृत्युदंड दे दिया गया, अब मानवीयता के आधार पर उसको जैसे मान लीजिए कि उसको कैंसर हो गया या उसको कोई ऐसी बीमारी हो गई कि अब वो अगले दो से तीन महीने में मर जाएगा और वो मृत्युदंड का उसको मिला हुआ है मृत्युदंड या उसको आजीवन कारावास मिला हुआ है, उस केस में अगर वो राष्ट्रपति के पास जाता है कि ठीक है हम तो अब मर ही रहे हैं, हमको कुछ समय के लिए अपने घर वालों से मिलने दिया जाए, तो उस केस में राष्ट्रपति क्षमादान दे सकता है। और कोर्ट भी ये नहीं कहेगा कि आपने इनको क्षमादान क्यों दे दिया, वो अतार्किक नहीं होगा, वो मानवीयता के आधार पर ठीक है भाई आप मर ही रहे हो तो एक महीने के लिए आप जेल से आप बाहर निकल के आप अपने परिवारजनों से मिल जाओ, और वैसे भी आपका अंतिम समय आ रहा है तो मानवीयता के आधार पर राष्ट्रपति कभी-कभी दे सकता है, दंड को क्षमा कर सकता है। इसके अलावा सज़ा से मुक्त कब करेगा? सज़ा से मुक्त के लिए कुछ केसेस ऐसे होते हैं जैसे कि मान लीजिए कि अभी भी अभी एक सर्वे आया था जिसमें कि हमारे देश के जेल्स में ऐसे ऐसे लोग पड़े हुए हैं जिन्होंने मात्र सौ रुपये दो सौ रुपये के दंड वाले कार्य किए हुए हैं, मतलब छोटी मोटी पॉकेट मारी है या बहुत छोटे मोटे जुर्म किए हैं और वो सज़ा वो जेल में सज़ा काट रहे हैं, उनकी सज़ा समाप्त तो हो गई है फिर भी वो जेल में है, ठीक है। या कुछ ऐसे हैं जिनको जिन पर सौ रुपये या दो सौ रुपये का जुर्माना है, जैसे कि आईपीसी की धारा 159 दंगा करने पर सौ रुपये का जुर्माना है। तो ये सारे ये सारे जो धाराओं के हिसाब से पुलिस इनको बंद कर देती है। अब ये जेल में चले जाते हैं। जेल में जाने के बाद अगर इनका कोई परिजन नहीं है तो इनकी जमानत नहीं हो पाती है, या इनको इनकी सज़ा समाप्त होने के बाद भी जो फॉर्मेलिटीज़ होती है वो नहीं हो पाती है। तो ऐसे लोगों को कौन रिहा करता है? तो ऐसे लोगों को भी रिहा किया जाता है। समय समय पर क्या होता है कि वहाँ पर जजेस जाते हैं जेल में, देखते हैं कौन ऐसे लोग हैं जो बहुत जिनका क्राइम बहुत छोटा है और उनको उसके लिए जेल में नहीं रखना है, तो उनको भी बाहर किया जाता है जेल से। तो इस तरीके से क्षमा किया जा सकता है। लघुकरण का क्या मतलब है? अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति को बहुत भारी दंड मिला हुआ है और मान लीजिए उसको कोई बीमारी हो जाती है या एक्सीडेंट हो जाता है उसका, तो राष्ट्र वो राष्ट्रपति से अपील कर सकता है और उसके भारी दंड को हल्के दंड में बदला जा सकता है, ठीक है। रेमिशन का मतलब है कि मात्रा को कम कर देता है, मतलब जैसे किसी व्यक्ति ने अच्छे आचरण अपने जेल में दिखाया है और वो राष्ट्रपति से अपील करता है तो राष्ट्रपति उसकी दंड की मात्रा को कुछ कम कर सकते हैं। मानवीयता के आधार पर क्षमादान मैंने आप लोगों को बता ही दिया और मृत्युदंड बता दिया कि मृत्युदंड पे कौन कौन से केसेस में क्षमा किया जा सकता है। तो दोस्तों ये थी आपकी राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्तियाँ। तो हम लोगों ने चार शक्तियाँ पढ़ लिया है, एक तो मंत्रिपरिषद वाला, एक आपका प्रशासनिक शक्तियाँ, एक विधायी शक्तियाँ, एक क्षमादान की शक्ति। आगे बढ़ते हैं हम लोग राष्ट्रपति की वीटो की शक्ति।
ये है दोस्तों राष्ट्रपति की वीटो की शक्ति। अब वीटो क्या होता है? तीन तरीके की शक्तियाँ होती हैं राष्ट्रपति के पास। ये देखिए, पहले आप पूरा इसका स्नैप ले लीजिए, ठीक। अब देखिए राष्ट्रपति की वीटो की शक्तियाँ क्या-क्या होती हैं। तीन तरीके का वीटो है, अत्यधिक वीटो, निलंबनकारी वीटो और पॉकेट वीटो। अत्यधिक वीटो क्या है? इसमें राष्ट्रपति क्या करता है, राष्ट्रपति विधायिका द्वारा पारित विधेयक पर अपनी राय सुनिश्चित रख लेता है। इसका मतलब क्या हुआ? मतलब जो भी राष्ट्रपति की राय है उसको वो सुनिश्चित कर लेता है, उस राय के हिसाब से काम करता है, ठीक। ये इस तरीके का जो वीटो है वो ब्रिटेन का सम्राट इस्तेमाल करता है, ठीक। उसके बाद दूसरा है निलंबनकारी वीटो। निलंबनकारी वीटो ये होता है कि विधायिका द्वारा पारित विधेयक को राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है। मतलब राष्ट्रपति चाहे तो इसको पुनर्विचार के लिए दोबारा लौटा देगा, कहेगा इस पर पुनर्विचार करिए। और संसद क्या करेगी, उस साधारण वीटो विधेयक को, उस वीटो को समाप्त करके दोबारा राष्ट्रपति के पास भेज देगी। मतलब अगर उसमें कुछ चेंजेस करने हैं तो चेंज करके फिर से वो राष्ट्रपति के पास भेज देगी, और वो बिना चेंज किए भी भेज सकती है। और जब दोबारा राष्ट्रपति के पास वो आएगा तो राष्ट्रपति को उसको पारित करना ही पड़ेगा। इस तरीके का निलंबनकारी वीटो फ्रांस का राष्ट्रपति इस्तेमाल करता है। लास्ट है पॉकेट वीटो। पॉकेट वीटो का क्या मतलब है? विधेयक द्वारा पारित विधेयक पर, विधायिका द्वारा पारित विधेयक पर राष्ट्रपति कोई भी निर्णय नहीं करता है। मतलब अब राष्ट्रपति चाहे तो उस विधेयक को उठा के अपने पास रख ले और उसको कहीं पर भी इस्तेमाल नहीं करे। इस तरीके का काम करता है अमेरिका का राष्ट्रपति। पॉकेट वीटो का क्या मतलब है कि अगर राष्ट्रपति चाहे तो पॉकेट वीटो को इस्तेमाल करके उस विधेयक को अपने पास रख सकता है, उस पर कोई भी राय नहीं देगा, कुछ भी नहीं करेगा, ठीक है। तो एक तरीके से ये भी राष्ट्रपति का अधिकार है। मतलब अब मैं आपको एक थोड़ा छोटा सा एग्जाम्पल लेके समझाता हूँ कि देखिए, देखिए मतलब इस ये रेड कलर में देखिए क्या लिखा है, वो मंत्रिपरिषद ने एक विधेयक को पारित किया और मंत्रिपरिषद है इसने एक विधेयक पारित किया और विधेयक पारित करने के बाद राष्ट्रपति के पास भेज दिया। अब राष्ट्रपति इसको पुनर्विचार के लिए, राष्ट्रपति ने क्या किया, पुनर्विचार के लिए इसको भेजा मंत्रिपरिषद के पास, और मंत्रिपरिषद इसको साधारण बहुमत से दोबारा पारित करा के फिर से राष्ट्रपति के पास भेज देती है। जब दोबारा राष्ट्रपति के पास घूम के आ गया वही विधेयक, तो राष्ट्रपति दो ही काम कर सकता है, या तो हस्ताक्षर के लिए मजबूर हो जाएगा तो हस्ताक्षर उसे करना ही पड़ेगा, और नहीं करना चाहे तो राष्ट्रपति उस पर हस्ताक्षर नहीं करेगा और अपने पास रख लेगा। कब तक के लिए? अनिश्चित काल के लिए। तो मतलब इस तरीके का वो पॉकेट वीटो इस्तेमाल कर रहा है। तो पॉकेट वीटो और निलंबनकारी वीटो में आप लोगों को अंतर समझ में आ गया होगा। निलंबनकारी में वो क्या करेगा, विधेयक को वापस भेज देगा और जब दोबारा विधेयक आएगा तो उसको फिर से उसे पारित करना पड़ेगा, जबकि पॉकेट वीटो में वो उसको अपने पास रख लेगा और उस पर कोई भी निर्णय नहीं करेगा। तो असलियत कहा जाए तो हमारे देश में, भारत में, राष्ट्रपति की वीटो की शक्तियों में जो राष्ट्रपति के पास असलियत में कौन सी शक्ति है वो है उसकी पॉकेट वीटो।
ठीक है, अब एक और मैं आपको इम्पोर्टेंट नोट बनाना चाहता हूँ कि राष्ट्रपति में कहीं, संविधान में कहीं पर भी वीटो शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है, लेकिन अनुच्छेद 111 में वीटो शक्ति का, वीटो को शक्ति का स्रोत माना गया है। ठीक है, तो दोस्तों ये थी राष्ट्रपति की वीटो की शक्ति। ठीक, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, छोटे-छोटे क्वेश्चंस बहुत सारे बनते हैं। इसको इस रूप में अगर आप कहीं नोट्स लिख लेते हैं, हाथ से अपना लिख लीजिए, बाकी जो मैंने आपको स्नैपशॉट दे दिया है अपने, अपने क्या कहते हैं, फ़ोन में रख लीजिए, आपको ईजिली पूरा समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियाँ। यह है राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियाँ। दोस्तों यह इमरजेंसी की शक्तियाँ तीन तरीके की राष्ट्रपति की आपातकालीन की शक्तियाँ हैं। एक है आपकी राष्ट्रपति आपातकाल, राष्ट्रीय आपातकाल, दूसरी है संवैधानिक आपातकाल और तीसरी है वित्तीय आपातकाल। तीनों को बहुत आराम से समझेंगे क्योंकि बहुत सारा क्रिटिकल चीज़ें हैं, आपको ध्यान से सब समझना पड़ेगा। सबसे पहले आते हैं राष्ट्रीय आपातकाल पे। इसको नेशनल इमरजेंसी भी कहते हैं, साथ ही साथ बाह्य आपातकाल या एक्सटर्नल इमरजेंसी भी कहते हैं इसको। ये कब लगती है? अनुच्छेद तीन सौ बावन में इसके बारे में बताया गया है। ये तीन केसेस में लगती है, या तो युद्ध हो गया हो किसी देश से, या बाह्य आक्रमण हो गया हो, या आंतरिक अशांति हो। आंतरिक अशांति को बाद में चौवालीसवें, फोर्टी फोर एस एस का मतलब है चौवालीसवें संविधान संशोधन में इसमें दो परिवर्तन किए गए। क्या? एक तो आंतरिक अशांति के स्थान पर सशस्त्र विद्रोह कर दिया गया और मंत्रिमंडल की लिखित सलाह की आवश्यकता पड़ेगी इस तरीके की इमरजेंसी लगाने के लिए, क्योंकि इंदिरा गांधी के समय में आंतरिक अशांति के नाम पर जो इमरजेंसी लगाई गई थी वो संवैधानिक रूप से ठीक नहीं थी। उससे लोगों को बहुत दिक्कतें हुई थी, बहुत परेशानियों का शामिल सामना करना पड़ा था। तो उसके बाद इस संविधान में संशोधन किया गया और बाद में इसको क्या कहते हैं, सशस्त्र विद्रोह कर दिया गया। जो नेशनल इमरजेंसी इंदिरा गांधी के समय पर लगाई गई थी उसके बारे में मैं आपको बाद में बता दूंगा। अभी क्योंकि हमें वीडियो में केवल ये समझना है कि, कि परीक्षा की दृष्टि से क्या-क्या इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में भी कई वीडियो पड़े हुए हैं यूट्यूब पे नेशनल इमरजेंसी पे, आप उसको देख लीजिए। बहुत सारा कहानी एक तरीके से समझाया गया है, मगर जो मुद्दे की बात है, जो एग्ज़ाम में आएगा वो नहीं बताया गया है। मैं आपको एग्ज़ाम के हिसाब से पूरी चीज़ें बता रहा हूँ। ठीक, अब इन तीन स्थितियों में ही इसको लगा सकते हैं या इन स्थितियों की संभावना में भी लगा सकते हैं। मतलब युद्ध हुआ नहीं है मगर युद्ध होने की संभावना है तो भी नेशनल इमरजेंसी लगाई जा सकती है। क्या पीरियड होगा इसका? एक महीना। एक महीने तक नेशनल इमरजेंसी लगाई जाएगी। अब उस एक महीने के भीतर संसद के दोनों सदनों में अलग-अलग प्रस्ताव विशेष बहुमत से पारित होंगे। कौन से हैं? प्रेसिडेंट अपॉन वोटिंग का टू बाई थ्री से पास होगा। ठीक, अब क्या है, ये पास होने के बाद इस इमरजेंसी को छः महीने तक बढ़ाया जा सकता है। छः महीने बाद फिर इसी प्रोसीजर को अपनाया जाएगा और फिर इसको छः महीने तक ऐसे करते करते अनिश्चित काल तक जब तक युद्ध समाप्त ना हो जाए या बाह्य आक्रमण रुक ना जाए तब तक इस इमरजेंसी को लगाया जा सकता है, ठीक है। लेकिन इस घोषणा के बाद अगर अगर लोकसभा का विघटन हो जाता है तो नई लोकसभा के गठन के बाद आपातकाल पहली बैठक के तीस दिनों तक लागू रहेगा, बस। तीस दिनों के बाद अगर उस बैठक में ये सामि, ये कह दिया गया कि भाई आपातकाल को लगाए रखना है तो लगाए रखा जाएगा और समाप्त करने के लिए बोल दिया तो समाप्त हो सकता है। तो रही बात आपातकाल की समाप्ति कैसे हो सकती है, तीन तरीके हैं। या तो राष्ट्रपति अपनी घोषणा को वापस ले लें तो आपातकाल समाप्त हो जाएगा। दूसरा, संसद इस प्रस्ताव की स्वीकृति ही ना दे, मतलब बहुत आसान सी चीज़, इसको याद करने की जरूरत नहीं, समझ लीजिए याद हो जाएगा। राष्ट्रपति या तो अपना आपातकाल वापस ले ले या संसद क्या करे, प्रस्ताव की स्वीकृति ही ना दे तो आपातकाल स्वतः समाप्त हो जाएगा। इसके अलावा लोकसभा साधारण बहुमत से प्रस्ताव पारित करके भी इसको वापस ले सकती है। अब इसके प्रभाव क्या क्या होंगे, आपातकाल के प्रभाव, राष्ट्रीय आपातकाल के प्रभाव क्या होंगे? जो देश की संघात्मक व्यवस्था है वो एकात्मक व्यवस्था में बदल जाएगी और केंद्र को राज्य के ऊपर संपूर्ण नियंत्रण प्राप्त हो जाएगा। मतलब हम सब छोटे-छोटे राज्यों के रूप में हमारा देश बना हुआ है, मगर जब नेशनल इमरजेंसी लगेगी तो सब कुछ संघात्मक व्यवस्था एकात्मक, हमारा पूरा भारत एक हो जाएगा और हम केंद्र के अधीन हो जाएंगे और केंद्र जो चाहेगी वो होगा, ताकि हम पूरी शक्ति से दूसरे देश के साथ युद्ध कर सकें या बाह्य आक्रमण का बदला ले सकें। ठीक। दूसरा, संसद को क्या होगा, संसद राज्य सूची के विषयों पर भी कानून बना सकती है और ऐसा कानून आपातकालीन की समाप्ति के बाद छः महीने तक जारी रहेगा। ठीक। लोकसभा का कार्यकाल जो होगा वो एक साल एक बार तक बढ़ाया भी जा सकता है। सारे के सारे मौलिक अधिकारों का निलंबन किया जा सकता है व न्यायिक पुनर् इसका न्यायिक पुनरावलोकन भी किया जा सकता है। ये इसके प्रभाव हैं। नेक्स्ट आते हैं हम लोग संवैधानिक आपातकाल। ये देखिए आ गया संवैधानिक आपातकाल। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में इसको बताया गया है, ठीक है। और इसको कभी-कभी राष्ट्रपति शासन भी कहा जा सकता है। संविधान में राष्ट्रपति शासन का शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है, मगर इसको व्यवहार की भाषा में राष्ट्रपति शासन कहा जा सकता है। ठीक। अब राज्य में संवैधानिक तंत्र विफल हो जाए, इसी आधार पर इसको लगाया जा सकता है। विफल कैसे होगा? मान लीजिए राज्यपाल का प्रतिवेदन, राज, राज्यपाल क्या होता है, हर स्टेट में एक राज्यपाल होता है। राज्यपाल हर पंद्रह दिन में एक रिपोर्ट बना के राष्ट्रपति को भेजता है कि राज्य कैसा चल रहा है। ठीक। अगर उस रिपोर्ट के हिसाब से राष्ट्रपति को लगता है कि संवैधानिक तंत्र फेल हो रहा है तो राष्ट्रपति शासन लग सकता है। और अन्यथा का क्या मतलब है, संवैधानिक तंत्र फेल होने का मतलब है अगर मान लीजिए विद्रोह हो जाए, पुलिस कंट्रोल ना कर पा रही हो या कोई और प्रॉब्लम हो, तो उस केस में भी आपातकाल लगाया जा सकता है।
शुरुआत में दो महीने के लिए लगाया जाएगा और दो महीने लगाने के बाद संसद के दोनों सदनों में साधारण बहुमत से इसको पारित किया जाएगा। अगर ये पारित हो गया तो ये छः महीने तक लगाया जा सकता है, मगर कहाँ से? घोषणा की तिथि से, मतलब दो महीना उधर और चार महीना इधर, two plus four equal to six महीने तक लगाया जा सकता है। इसके बाद भी अगर स्थिति सामान्य नहीं होती है तो इसी प्रोसीजर को मतलब दोबारा संसद के दोनों सदनों में साधारण बहुमत से पारित किया जाएगा और इसको छः महीने से एक साल तक लगाया जा सकता है। इसके बाद दो परिस्थितियाँ होंगी, देश या राज्य में या तो आपातकाल आपका समाप्त हो जाएगा या आपातकाल समाप्त ना हो, या भारत का चुनाव आयोग कह दे कि अब इस स्थिति में भी यहाँ पर चुनाव नहीं कराया जा सकता। मतलब अगर संवैधानिक तंत्र फेल हो जाएगा तो चुनाव वहाँ पे नहीं हो पाएँगे, और चुनाव नहीं हो पाएँगे तो छः महीने को केवल तीन साल तक ही बढ़ाया जा सकता है, इसके बाद नहीं बढ़ाया जाएगा। मगर कभी ऐसी स्थिति आएगी नहीं, क्योंकि छः महीने के समय में ही अगर केंद्र का शासन हो जाएगा तो क्या होगा, स्थितियाँ सामान्य हो जाती हैं। ऐसा कभी कोई केस नहीं आया आज तक कि तीन साल के ऊपर हो जाएगा। तीन साल से पहले ही उस राज्य को का संवैधानिक तंत्र को ठीक किया जा सकता है। आर्मी एक्ट लगा दिया जाएगा, अवस्पा लगा दिया जाएगा, कुछ भी किया जाएगा, बट उसको छः महीने को तीन साल से तक ही बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, अब एक बार क्वेश्चन उठा था कि ये क्या अगर नहीं होगा तो इसके बारे में संविधान में कुछ लिखा नहीं है, तो ज़्यादा हम लोगों को दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। संविधान में केवल छः तीन साल तक ही लिखा है, क्वेश्चन आ सकता है। इसकी समाप्ति कैसे होगी? समाप्ति आसान सी बात है, राष्ट्रपति अपनी घोषणा वापस ले ले, ठीक है, संसद द्वारा अनुमोदन ना किए जाने पर, या तीसरा क्या है, न्यायालय भी राष्ट्रपति की घोषणा को समाप्त कर सकता है। क्यों? क्योंकि संविधान से रिलेटेड है और संविधान का रखवाला कौन है? न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट, तो वो भी इसको ख़त्म कर सकता है। इसके प्रभाव क्या है? केंद्र को राज्य पर नियंत्रण प्राप्त हो जाएगा, सीधी बात है, पिछली बार भी हुआ था। राज्य विधानमंडल को भंग किया जा सकता है व निलंबन अवस्था भी रखी जा सकती है। ठीक, राज्य के अधिकारियों की शक्तियाँ केंद्र द्वारा इस्तेमाल की जा सकती हैं। साथ ही साथ राज्य के हाई कोर्ट की शक्तियाँ ट्रांसफ़र नहीं होंगी, राज्य के हाई कोर्ट के पास वही शक्तियाँ रहेंगी। इसमें मौलिक अधिकारों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। देखिए, इसलिए मौलिक अधिकार क्रॉस किया हुआ है। इसमें एक केस और है, S R Bommai versus Madhya Pradesh. ये थोड़ा सा आप सुन लीजिए। बोम्मई वर्सेस मध्य प्रदेश का क्वेश्चन एक बार आया हुआ है, घटना चक्र में लिखा है कि राष्ट्रपति शासन की घोषणा का न्यायिक पुनरावलोकन हो सकता है। ठीक, दूसरा, विधानसभा को तभी भंग किया जा सकता है जब संसद इस प्रस्ताव की स्वीकृति दे दे। यही दो चीज़ें हैं, ये उस केस में लिखी हुई हैं। हमने भी बोला था ना आपको, विधानमंडल को भंग किया जा सकता है, मगर संसद की स्वीकृति के बाद ही इसको भंग किया जा सकता है। ठीक है, तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं।
वित्तीय आपातकाल में या फाइनेंशियल इमरजेंसी। अब सीधी सी बात है, अब खुद सोचिए वित्तीय आपातकाल कैसे लग सकता है। वित्तीय आपातकाल लग सकता है देश की वित्तीय साख अगर खतरे में हो या वित्तीय स्थिरता खतरे में पड़े है, तो इस स्थिति में राष्ट्रपति घोषणा को लागू करेगा, दो महीने के लिए वित्तीय आपातकाल लग जाएगा और संसद के दोनों सदनों में साधारण बहुमत से इसको पारित कर दिया जाएगा। अब ये कब तक लग सकता है? अनिश्चित काल तक, जब तक राष्ट्रपति वापस ना ले। इसमें कोई और नियम नहीं है। ये तब जब तक देश की स्थिति ना सुधर जाए या राष्ट्रपति इसको वापस ना ले, इस आपातकाल को लगाया जाएगा। इसके प्रभाव क्या होंगे? केंद्र द्वारा प्रांतों को वित्तीय निर्देश दिए जाएँगे कि भाई पैसा कम खर्चा करो। दूसरा, सभी सरकारी अधिकारियों का वेतन राष्ट्रपति कम कर सकता है, ठीक, तथा प्रांतों को धन विधेयक राष्ट्रपति विचार के लिए मंगवा सकता है। जो भी फाइनेंशियल बिल्स हैं उन सबको मंगवा सकता है राष्ट्रपति विचार के लिए। तो दोस्तों ये थी राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियाँ, ठीक है। तो अब देख लीजिए कि राष्ट्रपति एक छोटा सा टॉपिक है जिसके बारे में अभी तक आप लोगों ने जो भी पढ़ा होगा, कुछ लोगों ने हो सकता है सारी चीज़ें पढ़ी भी हों, मगर अगर आप पूरा का पूरा संविधान पढ़ोगे और उसको पढ़ने के बाद इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को निकालोगे तो कुल मिला के यही सारे पॉइंट्स आएँगे। जो इसका मिनिमम रूप है वो मैंने आपको दिखा दिया है। मैक्सिमम तो फिर आपके पास संविधान की पूरी बुक ही पड़ी है, वो पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, पूरा पढ़ लीजिए। याद करने के लिए अगर इतने पॉइंट्स आपने याद कर लिए हैं तो मैं गारंटी लेता हूँ कि इतने पॉइंट्स के बाहर कोई क्वेश्चन नहीं है। आप घटना चक्र उठा के देख लीजिए, सारे के सारे यही क्वेश्चंस हैं। दूसरा, फिर भी मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप घटना चक्र उठा के देखिएगा ज़रूर, एक एक क्वेश्चन घटना चक्र का पढ़िएगा और मेरे इस नोट से उस क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करिएगा, आपका वो क्वेश्चन सॉल्व होगा। अगर कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं होता है आपका तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप इसको भेजिए। साथ ही साथ आप चाहें तो अपनी ईमेल आईडी कमेंट बॉक्स में दे दीजिए, जो इसके रिटर्न नोट्स हैं वो मैं आपको पीडीएफ फॉर्म में मेल कर दूंगा, ठीक है। और बाकी दोस्तों मेरे वीडियोस को शेयर भी बहुत लोग कर रहे हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है उनको भी बहुत धन्यवाद। अगर आप लोग चाहते हैं कि किसी भी, किसी और भी टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझको लिख के भेजिए, मैं डालूँगा, ठीक है, वीडियोस। इसके अलावा मेरे पास रिक्वेस्ट आ रही है कि अभी ये जो रेलवे वाला पेपर हो रहा है उससे रिलेटेड वीडियोस के लिए, तो मैं अपने नेक्स्ट एक प्लेलिस्ट बनाऊंगा इसकी रे-, रेलवे की भी। तो जो लोग रेलवे की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए भी मैं वीडियोस बना के अपने नेक्स्ट सीरीज़ में डालूंगा। हिस्ट्री के वीडियोस आपके पढ़ ही रहे हैं, धीमे धीमे हो सकता है कि मैं सभी सब्जेक्ट्स के वीडियो को कवर कर लूँ। तो दोस्तों इसी तरीके से मेरा वीडियोस देखते रहिए। एक बार मैं आपको फिर सारे स्नैपशॉट्स दिखा दे रहा हूँ, आप चाहो तो लास्ट का भी में आप ये स्नैप ले लीजिए। देखिए ये था आपका स्टार्टिंग से मैं आपको सारे दिखा दे रहा हूँ।
ये था केंद्र की कार्यपालिका, राष्ट्रपति की योग्यता और निर्वाचन का। उसके बाद राष्ट्रपति की शक्तियाँ, जिसमें हमने संविधान संशोधन के बारे में पढ़ा था। उसके बाद राष्ट्रपति की प्रशासनिक शक्तियाँ, उसके बाद आपकी राष्ट्रपति की विधायी शक्तियाँ, फिर राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्तियाँ, राष्ट्रपति की वीटो शक्तियाँ और लास्ट में राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियाँ। आपातकालीन के बारे में एक वीडियो और मैं सोच रहा हूँ बना दूंगा, क्योंकि आप इमरजेंसी पे बहुत सारी चीज़ें और भी हैं। मैंने अभी आपको एक ओवरव्यू दे दिया है, इसके बारे में एक आपातकालीन का और वीडियो बनाऊंगा। बाकी ये आपका कंप्लीट है फॉर पीसीएस प्रिपरेशन तक के लिए, सारी की सारी चीज़ें कंप्लीट हैं। ठीक है, तो अगर आप पीसीएस तक की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इसके अलावा आपको कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्वेश्चन इसी के अंदर आएगा। अच्छा, धन्यवाद।